Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो बच्चों, मजे में हो? अच्छी तरह से स्टडीज चल रही है। तो आज हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में स्टडी करने वाले हैं जो कि है सिक्स स्टैंडर्ड Geography का नाइन्थ चैप्टर Energy Resources. इस चैप्टर के बारे में हमने पिछले लेक्चर्स में और उसके पिछले लेक्चर्स में भी बहुत अच्छी तरह से डिस्कस किया हुआ था कि कौन-कौन से सब्सटेंस बेस्ड Energy Resources है, कौन-कौन से Energy Resources हमें फ्री में मिलते हैं, कौन-कौन से के लिए हमें पे करना पड़ता है। ये सारी चीजें हमने हमारे पिछले लेक्चर में स्टडी किया हुआ है। सो अगर आप लोगों ने लेक्चर नहीं देखा है तो प्लीज से क्या करना है, आपको लेक्चर नंबर 1 एंड 2 को जरूर से देखना है। ओके, तभी आपको आगे की जितनी भी चीजें हैं वो अच्छी तरह से क्लियरली समझ में आएगा। ओके, चलो सो आज स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर नंबर 3। इसमें हमें क्या दिया हुआ है, इसमें हमारा टॉपिक है फर्स्ट जो कि है energy from waste material. Energy हमें कहां से लानी है? वेस्ट मटेरियल से लानी है। किससे? Waste material. Waste material क्या होता है? जो कचरा, जो आ, हम घर के वेस्ट मटेरियल्स बाहर फेंकते हैं। आप लोगों ने देखा होगा ना कि आप लोगों के घर के पास रोज आ, कचरे की गाड़ी आती होगी, है कि नहीं? उसमें से भी सूखा कचरा अलग करते हैं और जो गीला कचरा होता है उसे अलग करते हैं। ठीक है, तो ये दोनों टाइप के जो वेस्ट होते हैं उसे अलग करते हैं, अलग-अलग तरह से डिवाइड करते हैं एंड then उसका यूज होता है एनर्जी बनाने के लिए। ठीक है, अब आप लोगों को पता है जो मेट्रोपॉलिटन एरियाज है, मतलब कि गांवों के कंपैरिजन में शहरों में बहुत ज्यादा प्रमाण में कचरा उत्पन्न होता है, बहुत ज्यादा प्रमाण में कचरा फेंकते हैं हम लोग। ठीक है, गांवों में थोड़ा सा कम होता है क्योंकि वहां पे नॉर्मल लोग होते हैं, उनके पास उतनी ज्यादा सुविधाएं नहीं होती, तो इसके कारण वो थोड़ा सा कम करते हैं। बट जो शहरों के लोग होते हैं, जो बड़ी-बड़ी सिटीज होती है, वहां पे बहुत ही लार्ज अमाउंट में वेस्ट जनरेट किया जाता है, वो भी रोज रोज। ओके, then जो हम बायोटिक जो कम, आ, ये होता है, क्या बोलते हैं, हमने पिछले लेक्चर में भी देखा हुआ था कि हम क्या करते हैं, जो भी आ, आ, वेस्ट वाले जो चीजें होती है, जो हमारे घर से निकले हुए आ, घास फूस वाली चीजें होती है, सूखी सब्जी, आ, सूखी गीली सब्जियां होती है, जितने भी वेस्ट वाली चीजें होती है, हम उसे क्या करते हैं, एक टैंक में डालते हैं एंड then उससे क्या होता है, ये बायोटिक फैक्टर, ये इससे क्या बनता है, एक न्यू गैस बनता है एंड then उस गैस का हम कहाँ पे यूज करते हैं, उस गैस का हम पावर जनरेट करने के लिए यूज करते हैं। ओके, सो जो नॉर्मल जो घर के जो लोग होते हैं वही अपने कचरे को डालते हैं एंड उन्हीं से वो बना लेते हैं गैस को, मतलब अलग-अलग टाइप के जो गैस बनते हैं उसे बनाते हैं एंड then वो क्या करते हैं, उन्हीं गैस का जो नॉर्मल घर के छोटे लो-, छोटी मोटी जो चीजें होती है उनके उन चीजों में वो इस्तेमाल करते हैं, जैसे पानी गर्म करना हो गया या फिर चूल्हा, चूल्हा आप लोगों ने सुना होगा जो गांवों में यूज किया जाता है। सो उस चूल्हे में क्या करते हैं, उसे डाला जाता है एंड then उसका यूज किया जाता है। उसी तरह से उसे लैंप वगैरह में यूज करते हैं, उसे बस एक छोटी-छोटी चीजों में, छोटी-छोटी नीड्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ओके।
हाँ, it's very helpful for, uh, waste disposal. ये क्या होता है, किस चीज के लिए हेल्पफुल होता है, वेस्ट डिस्पोजल के लिए यूज होता है। आप लोगों को पता है अभी फ्यूचर में अभी भी बहुत ज्यादा है, प्रेजेंट में भी बहुत ज्यादा कचरा है और उसी के साथ साथ फ्यूचर में भी बहुत ज्यादा प्रमाण में ये चीजें जनरेट होने वाली है। ये रुकने वाली है क्या? सारे लोग हैं, इंसान सेम है, तो वो क्या करेंगे, कचरा करना उनकी आदत है तो वो जरूर से करेंगे। तो इसी के कारण क्या होगा कि ये हेल्पफुल होगा अगर हमने इसके बारे में अच्छे अच्छे इन्वेंशन किए तो इससे वो क्या होगा, हमारे लिए हेल्पफुल होगा। अगर हमने अलग अलग टाइप के गैसेस मिला, गैसेस निकाले सो वो हमारा एनर्जी रिसोर्स हो गया। उसी के साथ साथ उस वेस्ट का अलग अलग चीज़ों में भी इस्तेमाल किया जाता है। सो ये किसके लिए यूजफुल होता है, जो वेस्ट से मिलने वाले, जो वेस्ट से होने वाले जो प्रॉब्लम्स है उस चीज़ पे ये क्या होता है, हेल्पफुल होता है। इन अ बिग सिटीज, जो बड़े सिटीज होते हैं वहां पे ये चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है, ये चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, सो इसी के कारण क्या होता है, जो बड़ी बड़ी सिटीज है वो सेल्फ रिलायबल हो जाएगी in terms of power requirement. उनकी पावर रिक्वायरमेंट में वो सेल्फ इंडिपेंडेंट हो जाएगी। अगर उन, अगर उन्होंने कचरा किया और उसी से अगर उन्हें गैस मिल रहा है, उसी से उन्हें पावर मिल रहा है, तो उससे क्या होगा, उनकी जितनी भी पावर की रिक्वायरमेंट है, जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी की रिक्वायरमेंट है, वो पूरी तरह से फुलफिल हो जाएगा, पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा, है कि नहीं। तो ऐसे इस चीजों के कारण क्या होता है कि वेस्ट भी कम, वेस्ट जो भी होता है उसका हम एक सही वे में इस्तेमाल भी करते हैं, इससे हमारी एनर्जी से एनर्जी की जितनी भी रिक्वायरमेंट है वो भी कंप्लीट हो जाती है। ओके, जो बायोटिक फ्यूल है उसका भी इस्तेमाल किया जाता है। रिमेन्स जो हमारे डेड सेल्स होते हैं, जिस किसके डेड सेल, एनिमल के डेड सेल्स होते हैं, उसी के साथ साथ प्लांट के होते हैं, जो प्लांट मुरझा जाते हैं, खराब हो जाते हैं, मर जाते हैं, ऐसे प्लांट और ऐसे एनिमल का इस्तेमाल किया जाता है किस चीज को बनाने में, बायोटिक फ्यूल को बनाने में इस चीज का इस्तेमाल किया जाता है। Okay, so I hope so कि आप सभी को समझ में आया होगा कि हम क्या करते हैं, एनर्जी बनाने के लिए वेस्ट मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं, जो कि वेस्ट मटेरियल हमारे ही प्लांट से आता है, हमारे ही एनिमल से आता है, जो कि मर जाते हैं, जो डेड हो जाते हैं। ओके, सो इसका इस्तेमाल फ्यूल बनाने में होता है, इसी का इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए होता है, ऐसे बड़े-बड़े सिटीज में इन चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। Okay, so I hope so कि समझ में आ गया होगा आप लोगों को कि वेस्ट का हम किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। ओके, चलो, so next topic is atomic energy. Atomic energy क्या होता है देखते हैं। जो कुछ अलग-अलग मिनरल्स है जैसे यूरेनियम एंड थोरियम, ठीक है, सो यूरेनियम एंड थोरियम का इस्तेमाल किया जाता है एटॉमिक एनर्जी बनाने के लिए। कैसे इस्तेमाल किया जाता है, कुछ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ओके, सो इलेक्ट्रॉन्स को फेंका जाता है किसके ऊपर, यूरेनियम के ऊपर यूरेनियम के ऊपर फेंका जाता है, देन वो क्या होता है, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं। ओके, एंड देन उससे ही क्या बनता है, उससे ही बनता है हमारा एटॉमिक एनर्जी। ओके, सो इसे इजी वे में याद करने के लिए इस तरह से बता रही हूँ। तो आपको अगर जब भी एग्जाम में इस तरह का कोई क्वेश्चन आया, आपको सब्सटेंस बेस्ड Energy Resources आ गए, उसमें से आप कोई भी five, uh, substance based Energy Resource के लिख सकते हैं और उसके साथ आप उसको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर सकते हैं, आपका हाफ या वन पेज पूरा अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। ओके, सो इस तरह से आप उसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। देन इससे ही क्या होता है, एनर्जी जनरेट होता है, पावर जनरेट होता है और उस पावर का इस्तेमाल किया जाता है जो घर की छोटी मोटी नीड्स होती है, जैसे वाटर को बॉईल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। वाटर बॉईल करने के बाद उससे क्या निकलता है, वेपर जो निकलता है उसका भाप निकलता है, है कि नहीं। सो, इस तरह से इन चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। Okay, in this process using very small quantity of a mineral, इस चीज में, इस, अ, पावर जनरेशन प्रोसेस में हम क्या करते हैं, बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में किसका इस्तेमाल करते हैं, मिनरल्स का इस्तेमाल करते हैं। बट, बट हमें बहुत ही लार्ज अमाउंट में क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है, बहुत ही लार्ज स्केल में एनर्जी मिलता है। थोड़े से मिनरल्स के, थोड़े से मिनरल्स एक्सपेंड करने के बाद, थोड़े से मिनरल्स पे, अ, सॉरी, थोड़ा सा मिनरल का क्वांटिटी यूज करने पे हमें बहुत लार्ज अमाउंट में, बहुत लार्ज स्केल में क्या मिलता है, एनर्जी मिलता है। इसीलिए ये प्रोसेस बहुत ज्यादा यूजफुल होता है। ओके, सो इस प्रोसेस का इस्तेमाल बहुत सारी सिटीज करती है, बट सब कोई नहीं करता, सॉरी बहुत सारी कंट्रीज, सारी कंट्रीज नहीं करती है, फ्यू कंट्रीज है जो इस चीज का इस्तेमाल करते हैं। उसमें से एक हमारा इंडिया भी है, जो कि है इंडिया, यूएसए, यूएसए, रसिया, जापान और फ्रांस, ऐसे बहुत सारी कंट्रीज है जो कि इस टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, इस प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं। किस चीज के लिए, अपना पावर जनरेशन की जो उनकी नीड होती है इस चीज को कंप्लीट करने के लिए वो किसका इस्तेमाल करते हैं, एटॉमिक एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं। ओके, सो आपको बहुत ही शॉर्ट में लिखना है, कुछ कंट्रीज के नाम याद कर लेने हैं, जैसे कि Japan, India, USA, France and Russia. In countries, ये सारी कंट्रीज क्या करती है, एटॉमिक एनर्जी को बनाने का काम करती है और यूज करने का काम करती है। ओके, चलो, सो आई होप सो कि आप सभी को समझ में आ गया होगा कि हमने अब तक किन किन चीजों के बारे में स्टडी किया है। तो इस लेक्चर में आपका सब्सटेंस बेस्ड Energy Resources जितने भी थे वो पूरी तरह से कंप्लीट हो रहे हैं। कौन से एटॉमिक एनर्जी के बारे में स्टडी किया, ये लास्ट टॉपिक था हमारा। इसके पहले आप लोगों ने बायोटिक, सॉरी मटे एनर्जी से, सॉरी एनर्जी फ्रॉम वेस्ट मटेरियल आपने यूज किया था। उसके बाद आपने बायोटिक, बायोटिक गैस का किस, किस तरह से हम इस्तेमाल करते हैं अपने नॉर्मल Energy Resource के लिए, उसका, उसके बारे में देखा हुआ था। उससे पहले हमने कोयले के बारे में देखा हुआ था, वुड के बारे में देखा हुआ था। ये सारी चीजें क्या है, सब्सटेंस बेस्ड Energy Resources है। इसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या आएगा, प्रोसेस बेस्ड Energy Resources क्या होते हैं, उसमें भी कुछ फाइव और सिक्स टॉपिक्स है और उसके बारे में हम स्टडी करेंगे हमारे नेक्स्ट वाले लेक्चर में। Okay, so I hope so कि आप सभी को समझ में आ गया होगा, और अगर समझ में आया तो क्या करना है, वीडियो को लाइक जरूर से करना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना है और अपने सारे फ्रेंड से शेयर भी जरूर से करना है। चलो बाय बाय, तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।